नमस्कार आप देख रहें सिल्क टिवी और मैं हूँ आपके साथ निशु गुपता आए करते ख़वरों की सुरुवात सबसे पहले एक नज़र डालते हैं आज की हेड्लाइन्स पर अमर्पूर फटेपूर पंचायत के मुख्या का सब संदिक अवस्ता में भागलपूर से हुआ ब्रामद इलाके में फैली संसनी भागलपूर में तेज रप्तार पीकप वेन वा दुरगटना गरस्त गारी में शवार दो युबक की हुई मौद एक की हालत गंभी तिलका मांची भागलपूर विश्विद्याले का गार्डन जंगल में हुआ तब्दील सौंद्री करण को लेकर अधिकारी लापरवा हिरोशिमा दिवस को लेकर गोश्टी का हुआ आयोजन यूध हिंसा और वचेस्ट पर हुई चर्चा और अलप संक्याफ कल्यान विभाग की ओर से निसुल कोचिंग का हुआ श्रवारम बेपी स्सी पीटी की कराई जाएगी तयारी और अब खबरे विस्तार से भागलपूर के लोधीपूर थाना छेतर जीचो गाउं से एक व्यक्ति का सव संदिक्द अवस्ता में बढामद हुआ मिर्तक वैक्ति की पहचान बाका के अमरपूर थाना छेतर के फतेपूर पंचायत के मुखिया रविंद दास के रूप में हुई है घटना के बाद मिर्तक के गाउं में संसनी फैल गई वहीं घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुची लोधीपूर पुलीस ने सब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया बताया जाराई की मुखिया सोमबार की रात अपने अमरपूर स्थित खर से कुछ नीजी कारी के लिए भागलपूर आया था लेकिन साजिस के तहत उसकी हत्या कर अपराधियों ने उसके सब को जीचों के समीब फेक कर फरार हो गया फिलाल घटना के कारणों का अब तक पता नहीं चल पाया है फिलाल पुलीस घटना के हर बिंदू पर गहराई से जाच कर रही है वहीं अमरपूर स्थित मुख्या के घर पर लोगों की भीर उमर परी है भागलपूर के TNB कॉलेज गेट के समीब सोमबार की देर रात अनियंत्रित पिकव वैन सारा किनारे दिवार से जा टकराया टकर इतना जबरदस्त था कि गारी दिवार को तोड़ते हुए आम के पेर से टकरा गया इस घटना में गारी बूरी तरह से छतिगरस्त हो गया जबकि गारी में सवार तीन लोग गंभीर रुप से घायल हो गए जिसे अस्थानिये लोगों की मदद से इलाज के लिए मायगज अस्पताल में भरती कराया जहां डॉक्टरों ने गंभीर इस्थिती को देखते हुए दोनों घायलों को पटना रैफर कर दिया वहीं पटना ले जाने के क्रम में रास्ते में ही दोनों की मौत हो गई मिरतक की पहचान हुसैनावाद निवासी 30 बर्सिये फिरोज और 28 बर्सिये गोलु के रूप में हुई है जबकि घायल खिरीवाद निवासी मौहमद राजन का इलाज मायगज अस्पताल में चल रहा है घटना को लेकर बताया जा रहा है की पीकव वैन भागलपूर से सुल्तान गंज की ओर जा रहा था तेज रप्तार होने के कारण चालक ने अपना संतुलन खो दिया जिसके कारण या हाथसा हुआ तिलका मायजी भागलपूर विश्विद्याले का प्राशास्तिंग भवन भले आपको बहर से खुबसूरत दिखाई दे लेकिन इसके कैंपस की वास्तविक्ता इसके विप्रित है हलात यहा है कि देश की अजादी के लिए लड़ने वाले सहीत तिलका मांची की प्रतिमा को विश्विद्याले परशासन आज तक एक छतरी भी नहीं दे पाया है श्वातंत्रता दिवस, गंतंत्र दिवस, विस्विध्याले अस्थापना दिवस समारो, तिलका मांची की जैन्ती और पुन्य तिथी पर विस्विध्याले की अधिकारी और क्रमचारी पुष्प अर्पित कर बाबा तिलका मांची को नमन तो कर लेते हैं लेकिन इसके बाद नियमित रूप से प्रतिमा की साफ सफाई तक नहीं की जाती है। प्रासाश्णिंग भवन के ठीक सामने गाडन में बने प्रतिमा की ग्रिल पर पिछले कई दिनों से जारी और घास उगाये हैं। लेकिन इस पर किसी अधिकारी की नजर तक नहीं है। कैंपस में चारों तरफ लंबे-लंबे घास उगे हैं और एक दरजन से अधिक गमले इन घासों में ढग चुके हैं। जिन गमलों को कैंपस की सुन्दरता बढ़ाने के लिए खरीदा गया था, आज उसकी ही दुरदर्सा हो रही है। एक तरफ विश्विद्याले की कुलपती प्रॉफेसर विभास चंडर जहा कैंपस को सु सर्जित करने का निर्देश देते हैं। वही दूसरी तरफ इन निर्देशों का विश्विद्याले के दिकारी कितना पालन करते हैं बताने के लिए गार्डन में उगी घांस जहारियां काफी है। हिरोशिमा दिवस के अफसर पर मंगलवार को भागलपुर के कला केंद्र में पीस सेंटर परीदी एबं राष्टि सेवा दिल की ओर से युध हिंसा और बचरश्वि के विशय पर गोष्टी का आयोजन रामसरन की अध्यक्षता में हुआ। गोष्टी में 6 अगस्ट 1945 में जपान के हिरोशिमा नागाशाकी पर हुई परमानु हमले को याद कर विश्व के लिए घातक कदम बताया गया। इस दोरान मौझूद बिविन समाजिक संगठन के लोगों एबं बुद्धी जीवों ने कहा परमानु बंपूरे विश्व के लिए बिनासकारी है और इसका दुर्प्योग करने से कई पर यहां तवा हो जाती है और तमाम विकासकार सद्यों पीछे चला जाता है। साथ ही कहा सभी देश इससे होने वाले नुकसान पर विचार कर इसकी होर में सामिल होने से बचे तभी सही माइने में विकास और विश्व सांती कायम होगी। सब्सक्राइब करने वाले छात्र छात्राओं के लिए खुशकबरी है। इस सफलता को देखते हुए दोबारा कोचिंग की सुर्वात की गई है। सब्सक्राइब कोचिंग का लाब ले शकते हैं। कि हम उनको सही तरीके से तैयारी करवा सके हैं उनके एक्जाम के लिए। लेकिन इसके अलाबा कुछ पुराने बैच के छात्र भी हैं। उनको भी यहां तैयारी करने के लिए पर्मिशन दे दी गई है। और वैसे छात्र जो पॉम नहीं भड़े हैं लेकिन वो तैयारी करना चाहते हैं। उनको भी यहां कोचिंग में मना नहीं किया गया वो भी आकर पढ़ाई कर सकते हैं। यह पिछले साल भी 64 वे भी पीएससी की तैयारी यहां सुरू की गई थी। और उसी के परफॉर्मेंस के तहत 63 वे भी पीएससी की तैयारी के लिए यहां सेंटर दिया गया है। और लगबग 200 से जादा लड़के इस कंपोटिशन में बैठे थे और उसमें 70 लड़के को मुझे लेना है। ऐसे चात्र जो मानेटरी से नहीं आते हैं और वो पढ़ने के उनमा ललक है। तो मैं वैसे लड़कों को भी इस कोचिंग में रखता हूँ इस 70 लड़के के बाद ताके वो भी अपने शहर का, अपने कॉलेज का, अपने इलाके का नाम रशन करे उनका भी भवी सुधरे। कहलगाओन मंडल के सनौला प्रखंड स्थित बोड़ा पाठक डी पंचायत में नलजल योजना और एलेडी लाइट की जाज करने मंगलवार को जिला पंचायती राजपता दिकारी अपुर्भ कुमार मधुकर सनौला पहुचे, जहां डिपी आरो ने 15 पंचायतों में अगे एलेडी लाइट की गुनबत्ता ठीक नहीं है, उन्होंने इसकी रिपोर्ट वरी अधिकारी को देने की बात कहीं, निरिक्षन के दौरान सनौला बीडियो अर्विंद कुमार, मुख्या जगत चौधरी, समास सेवी सुमन कुमार सिंग मौजूद थे तो अब इसके बाद यहां की अहालत अच्छी तो नहीं है, लेकिन अभी करता जो है, अभी करता और कांट पूरा नहीं कर रहे हैं वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का मिलते हैं, ब्रेक के बाद आप देखते रहे हैं सिल्क टिवी अगदीसपूर में 14,000 और 18,000 की आसान किस्तों पर ओक्सिमीन ग्रूप अप कमपनी सिकंदरपूर नियर पानी टेंकी भागलपूर मुवाइल नंबर 7079446584-8430-075573 तिलका माजी भागलपूर विश्व विद्याले से संबद्वता प्राप्त भागलपूर जीले का आज के इस अत्याधुनिक युग में कॉंप्यूटर की जानकारी विसेसकर छात्रों में रोजगार परक साबित हो रही है इस कोर्स में बेसिक कॉंप्यूटर कंसेप्ट, MS Office, Word Processing, MS Excel, MS PowerPoint शामिल है नित नई सफलता प्राप्त कर रहे महाविद्याले के प्रचारे डॉक्टर प्रदीब कुमार सिंग द्वारा छात्रों के बहतर भविश्य के लिए महाविद्याले में अत्यादोनी Computer Lab, सुसजित पुस्तकाला एवं एक्सपर्ट सिक्षकों की संपुर्ण वैवस्था की गई है जो छात्रों को संबंदित कोर्स में गुनवक्ता पूर्ण सिक्षात दे सके एक छुक्षात्र छात्रा है 25 जुलाई से महाविद्याले से नामांकन फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं या मुवाइल लंबर 9431-689547 या 7979051039 पर संपर्ट कर सकते हैं भागलपूर के कलगाओं में श्री बाबा बटेश्वरनात महसव का आयोजन किया जा रहा है आप सभी श्रधालू से रिवेदन है कि श्री बाबा बटेश्वरनात पहुंचकर आजन को सफल बनाए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप अधिक से अधिक लोगों को श्यार करें धन्यवाद ब्रेक के वाद एक बाब फिर से आप सभी का श्रागत है आप देख रहे है सिल्क टीवी आई बरते एगली खवर के ओर भागलपुर के मिसरा टोला बरी खंजरपूर में कारगिल सहीद मिठलेश पाठक के सहाधत दिबस को लेकर मंगलवार को सरधानजली समहारों का आयोजण किया गया समहारों में सहीद लांस नायक मिथलेश पाठक के चितर पर पुस्पांजली अर्पितकर उनकी विर्ता को याद किया गया इस दोरान सहीद की पतनी अर्चना देवी, पुत्र योगेश पाठक, सलेश पाठक, एबं भाजपा जिला अध्यक्ष रोहित पांडे समयत कई लोगों ने सहीद को शरधान जली दी और देश के लिए दिये गए बलिदान को याद किया योगेश ने कहा कि 6 अगस्त 1999 को कारगील यूद में सीमा पर 6 गुस्पीटियों को मार्द गिराया सहादत दिवस को लेकर अखंड संकिर्तन का भी आयोजन किया गया भागलपूर के रानी लक्षमी बाई चौक के समीप जोकसर थाना अध्यक्ष बिस्ववंदू के नैतरित में वहान चैकिंग अभ्यान चलाया गया नोगचिया अनुमंडल अस्पताल में अल्ट्रसाउन मसीन लगाया गया जिसका उदखाटन मंगलवार को ACMO डॉक्टर एके जहा ने फीता काट कर किया मसीन के चालू हो जाने से प्रसब के लिए आने वाली महला मरीजों को काफी लाब मिलेगा उदखाटन के दौरान अस्पताल में आय मरीजों में काफी उत्सा देखा गया इस मौके पर अस्पताल उपाधिक्चक अरुन कुमार सिना, डॉक्टर राकेज जह, डॉक्टर जोटसना जह, सहित अस्पताल कर्मी एबम मरीज मौजूद थे वन महत्सप को लेकर मंगलवार को नरगा कोटी स्तेत गनपत राय सलारपुरिया सरस्वती विद्यामंदिर परिशर में छात्र छात्राओं के द्वारा ब्रिक्चार ओपन किया गया विद्याले के परधाना चारे रामजी परशात सिना ने कहा कि जल परदूशन, बायू परदूशन, भूमी परदूशन और ध्वनी परदूशन में लगातार ब्रिधी हो रही है यदि इस पर नियंत्रन नहीं किया गया तो इसका परिनाम भ्यानक होगा उन्होंने कहा कि ब्रिक्षारोपन परियावरन को संतूलित कर मानव के अस्तित्म की रक्षा के लिए आवश्यक है इस मौके पर असोख मिस्र, अभिमन्युकुमार, डॉक्टर वेद परकास, दीपक जास्तहित, सिक्षक एबं छात्र छात्रायें मौजूद थे भागलपूर के सुंदरवती महला महाविध्याले में मंगलवार को जुलोजी डिपार्टमेंट की ओर से सनातक अंतिम वर्ष की छात्राओं के लिए विदाई समहारों का आयोजन किया गया समहारों में विभाग की छात्राओं ने सांस्कृतिक कारिक्रम की प्रस्तूती देते हुए भविष्य के लिए सुबकामनाई भी दी कॉलेज की प्राचारिया डॉक्टर अर्चना ठाकुर समेथ कई सिक्षक सिक्षकाओं ने जहां छात्राओं का मार्ग दर्शन किया वहीं छात्राओं को अपने सिनियर्स के सम्मान के साथ अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए सदा परियास करते रहने की बात कही साथ ही निर्थ गायन एबं मनोरंजक आयोजन के मार्ध्यम से छात्राओं को अपने अंदर छिपी परतिवा को सामने लाने की बात कही मंच का संचालन छात्रा अंकीता कुमारी एबं प्रग्या निक किया इस दोरान निर्थ एबं गीत के साथ समाजिक संदेज देने बाले कारिक्रम की भी प्रस्तूती छात्राओं नी दी इस मौके पर डॉक्टर मधूली का सहाय, कुमारी प्रियंका, आर्ती बर्मा, मौसमी डे, दीपक कुमार बर्मा समेत काफी संख्या में छात्राओं मौजूद थी बाका के पंजबारा में जरजर हो चुके हाय टेंसन तार के तूटकर गिरने का सिलसिला लगातार जारी है मंगलवार की सुभा अचानक 11,000 वॉल्ट का तार तूटकर नीचे गिरा जिससे ग्रामिनों में अफ्रात तफरी मच गई ग्रामिनों ने कहा कि धरैया मुख्य मार्ग महादलिक टोला के समिप हाय टेंसन तार काफी नीचे से गुजरा है जिसके कारण हमेशा भै बना रहता है जबकि तार को दुरुस्त कराने के लिए कई बार बिजली विभाग के अधिकारियों को इसके सूचना दी गई लेकिन अब तक कोई कारवाई नहीं हुई हम आपको बता दे कि जरजर हो चुके हाय टेंसन तार की चपेट में आकर कई लोग अपनी जान गबा चुके है फिर भी विभाग इन हाथसों से सवक नहीं ले रहा है बाका के 12 हाट प्रखंड पंजवारा गाउं से 25 बरसिय मुकवदिर युबग पिछले 5 दिनों से गायव है जिसको लेकर युबग के पिता राम जी मंडल ने 12 हाट थाने में आवेदन दे कर अपने पुत्र की 100 कुषल ब्रामदगी की कुहार लगाई है बताया जा रहा है कि 2 अगस्त की सुबा सरवन सौज के लिए बहियार गया था लेकिन वापस लौट कर नहीं आया जिसके बाद परिजनों ने सरवन की काफी खोजबिन की लेकिन उसका कोई पता नहीं चल पाया है परिजन किसी अन्हुनी की आसंका से सहमे हुए है चलते ज भागलपूर से हुआ ब्रामद इलाके में फैली संसनी भागलपूर में तेज रप्तार पीकप वेन हुआ दुरघटना गरस्त गारी में शवार दो युबक्की हुई मौध एक की हालत गंभी तिलका मांची भागलपूर विश्विद्याले का गार्डन जंगल में हुआ त देकर गोष्टी का हुआ आयोजन यूद्ध हिंसा और वचर्ष्ट फर हुई चर्चा और अल्प संक्या कल्यान विभाग की ओर से निसुल कोचिंग का हुआ श्रवारम बीपी सी पीटी की कराई जाएगी तयारी फिलाल इस मुलेटिन में इतना ही नमस्कार